हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, स्वागत है इस नई वीडियो में। इस वीडियो बात करने वाले हैं बिहार राज्य फसल सहायता योजना के बारे में। इसका जो है एक नोटिफिकेशन आ चुका है कि कब से आपको ऑनलाइन आवेदन करना है, कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। दो प्रकार के कृषक होते हैं फ्रेंड्स, आप सबको बताइए कि रैयत किसान जिनका खुद का जमीन होता है तो उस केस में आपको कौन से डॉक्यूमेंट्स लगाने पड़ेंगे ऑनलाइन करने के लिए, और गैर रैयत जिनका जो है बटईदार खेती है उनके लिए कौन सा डॉक्यूमेंट्स लगेगा। और साथ ही साथ अगर रैयत और गैर रैयत दोनों प्रकार के किसान है, खुद का भी ज़मीन है और कुछ बटाई लेकर बुआई किया हुआ है, तो उस केस में भी आपको जो है कौन सा यहाँ पे डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं। और last date क्या है, धान, मक्का और सोयाबीन के लिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो है आप आवेदन करेंगे। अगर आपका फसल नुकसान होता है फ्यूचर में तो सरकार जो उसकी भरपाई करती है। भरपाई कितना मिलता है आपको, तो साढ़े सात हज़ार के लेकर आपको जो है दस हज़ार तक का जो है यहाँ पे आपको सरकार मुआवजा देती है। अगर आपका फसल फ्यूचर में बर्बाद होता है, आपने फसल किया और आपने ऑनलाइन किया और फसल बारिश के वजह से या ओलावृष्टि के वजह से या सुखाड़ के वजह से जो है फसल नष्ट हो जाते हैं, तो उस केस में सरकार आपको जो है साढ़े सात हज़ार से लेकर दस हज़ार रुपये तक जो है मुआवजा आपको देती है। तो ये जो है सरकार की योजना है, इसमें जो आपको ऑनलाइन करने के लिए कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं देना होता है। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को शुरू करते हैं, लेकिन आपसे मैं एक फीडबैक लेना चाह रहा हूँ फ्रेंड्स कि क्या आपको मेरे वीडियो से फ़ायदे होते हैं कि नहीं, कितना आपको फ़ायदा मिलता है DS helping forever YouTube channel से। प्लीज़ आप लोग जो है बेझिझक होकर कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं, ताकि हमें एक मोटिवेट मिले कि हाँ मैं जो है लोगों की एक तरह से हेल्प कर रहा हूं अपने वीडियो के माध्यम से। तो प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए कि जॉब से आपको कितना फ़ायदा मिलता है। मैं जो भी जॉब के बारे में बताता हूं या सरकारी योजना या जो भी नोटिफिकेशन जो भी वीडियो बनाता हूं उससे आपको जो है कितना फ़ायदा मिलता है, प्लीज़ हमें कमेंट में ज़रूर लिखें। तो फ्रेंड्स देख सकते हैं ये जो है नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। इसमें बताया गया है सहकारिता विभाग की तरफ से बिहार राज्य फसल सहायता योजना खरीफ 2021, ये जो है नया नोटिस आ चुका है। अधिसूचित फसलें जो है धान है, मक्का है और सोयाबीन है। तो यहाँ पे जो है तीन प्रमुख फसलों के लिए जो है फ्रेंड्स ऑनलाइन होगा। और यहाँ पे देखिए बोला गया है कि आपको जो है कितना रुपए यहाँ पे योगदान मिलता है, इस योजना में आपको कितना सहायता दिया जाता है। तो देखिए बोला गया यहाँ पे कि ऑनलाइन निबंधन की सुविधा है, मतलब आपको जो है ऑनलाइन करना होता है। उसके वजह से सभी रैयत और गैर रैयत किसान यहाँ पे आवेदन कर सकते हैं। प्रमुख जो भी फसलें होती है खरीफ में वो यहाँ पे आवेदन होगा, लेकिन मात्र यहाँ पे तीन ही होगा, धान, मक्का और सोयाबीन के लिए। अब यहाँ बोला गया कि निःशुल्क निबंधन एवं पंजीकरण प्रक्रिया है, आपको जो है कोई भी एप्लीकेशन फ़ी नहीं देना है। इसमें फसल बीमा कराने के लिए जो भी आप यहाँ पे सहायता योजना के लिए आवेदन करेंगे। अब यहाँ पे सरकार आपको कितना मुआवजा देती है, तो देखिए यहाँ पे बोला गया है कि पचहत्तर सौ रुपये प्रति हेक्टेयर आपको जो है अगर बीस प्रतिशत तक क्षति हो जाता है आपका फसल, तो उसके वजह से दस हज़ार रुपये आपको जो है प्रति हेक्टेयर यहाँ पे मिलता है अगर आपकी बीस परसेंट से अधिक क्षति होती है तो। तो इस केस में यहाँ पे देख सकते हैं जो है पचहत्तर सौ से लेकर दस हज़ार रुपये तक आपको प्रति हेक्टेयर यहाँ पे जो है सरकार मुआवजा देती है अगर आपका फसल नुकसान होता है फ्यूचर में। तो अब ये क्या देखिए क्या नोट्स बोला गया है, तो बोला गया है कि रैयत, गैर रैयत अथवा आंशिक रूप से रैयत एवं आंशिक रूप से गैर रैयत श्रेणियों में पंजीकरण आवेदन की सुविधा है। एक फसल से ज़्यादा फसलों का चयन की सुविधा है और अधिकतम आपको जो दो हेक्टेयर से जो है ज़्यादा का आवेदन नहीं करना है, ये यहाँ पे नोट्स में बोला गया है। और जो भी आपको राशि दी जाएगी वो आपको जो है डीबीटी के माध्यम से जो है सीधे आपके बैंक खाते में भेजे जाएंगे। अब देखिए बात करते हैं आपको कि आपका जो है ऑनलाइन करने के लिए कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे। देखिए अगर आप गैर रैयत हैं, मतलब अगर आप बटाईदार किसान हैं, तो यहाँ पे बटाईदार किसान के केस में क्या है कि देखिए यहाँ पे जो है आपको क्या-क्या बोला गया है यहाँ पे बताते हैं। सबसे पहला जो यहाँ पे देखिए आधार संख्या आपको चाहिए पंजीकरण के लिए, तो उसमें आपके पास अगर आधार संख्या है और आपने ऑलरेडी किसान कार्ड बनवाया हुआ है, जो आपका किसान संख्या होता है वो आपको चाहिए। उसके बाद से आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर चाहिए। तीसरा जो डॉक्यूमेंट्स बोला गया है फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हैं, आधार से जुड़ा जो है बैंक खाता आपके पास होनी चाहिए और स्व घोषणा प्रमाण पत्र आपके पास चाहिए, जो कि वार्ड सदस्य या किसी सलाहकार के द्वारा जो है सत्यापित होना चाहिए। ये एक फॉर्मेट होता है, मैं आपको जो है फॉर्मेट डाउनलोड करना बता दूंगा और स्व घोषणा प्रमाण पत्र कहाँ से डाउनलोड करेंगे। और आपको जो एक फ़ोटो चाहिए और आपको जो है एक परिवार से एक ही लोग आवेदन करेंगे तभी आपका मान्य होगा। तो ये जो है गैर रैयत किसान में इतने सारे डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए तब आप जो है यहाँ पे आवेदन करेंगे, मतलब बटाईदार वाले केस में। अब जिनका बटाईदार नहीं है उस केस में क्या करना होगा, देखिए यहाँ पे बताया गया है कि उस केस में आपको जो रैयत के किसान में आपको जो है कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लेंगे। तो देखिए यहाँ पे बोला गया है कि रैयत किसान में आपको जो है यहाँ पे क्या-क्या आवेदन चाहिए, दस्तावेज क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहला जो है आधार संख्या, आपके पास किसान संख्या, आधार संख्या ये चाहिए। उसके बाद से आधार रजिस्टर मोबाइल नंबर ये भी चाहिए। तीसरा आधार से जुड़ा हुआ आपका बैंक खाता भी होना चाहिए, वो आपका बैंक अकाउंट चाहिए। और 31 मार्च 2021 के पश्चात, मतलब जो है 31 मार्च 2021 के पश्चात निर्गत जो है भूस्वामी प्रमाण पत्र अथवा जो है आपको खेत का रसीद चाहिए। दोनों में से कोई, या तो आप एलपीसी लगाइए या आप जो है रसीद लगाइए। खेत का जो रसीद होता है आप ऑनलाइन भी कटा सकते हैं रसीद, मैंने जो ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है कैसे आपको रसीद कटानी होती है ऑनलाइन। तो आप जो है दोनों में से कोई लगाएंगे कि ये मेरा ज़मीन है, उस पर आपका डिटेल्स होना चाहिए। स्व घोषणा प्रमाण पत्र इसमें भी चाहिए। चयनित फसल एवं बुआई का रकबा का सही और पूर्ण विवरण उसमें लिखा होना चाहिए। तो ये भी जो है एक इसका फॉर्मेट है, पांचवा नंबर जो डॉक्यूमेंट्स इसका फॉर्मेट है, उस फॉर्मेट को मैं बता दूंगा कैसे आपको डाउनलोड करना है और वो फॉर्मेट आपको जो है अपलोड करना होता है। और एक आपका हाफ फोटो चाहिए जिसके भी नाम से आप यहाँ पे आवेदन कर रहे हैं। तो ये डॉक्यूमेंट्स यहाँ पे देख सकते हैं रैयत किसान के जो है कंडीशन में यहाँ पे आपको लगाना होगा। तो आपको समझ में आ गया होगा। अब बात आती है यहाँ पे इसका last date क्या है। देखिए सरकार तो यहाँ पे ऑनलाइन का डेट नहीं मतलब घोषित किया है, लेकिन यहाँ पे जो इसका last date आ चुका है, देखिए last date क्या है, 31 जुलाई इसका last date है ऑनलाइन करने का। और धान के केस में मक्का का भी सेम है।
सोयाबीन का भी इकतीस है, लेकिन सोयाबीन केवल जो है इन जो है तीन जिलों को ही दिया जाएगा ऑनलाइन करने के लिए, बेगूसराय, समस्तीपुर और खगड़िया, यही तीन जिला के लोग जो है यहाँ पे सोयाबीन आवेदन कर सकते हैं। आप चाहें तो मल्टीपल फसल के लिए भी आवेदन कर सकते हैं, धान मक्का दोनों खेती के दोनों के लिए आवेदन करेंगे। जो फॉर्मेट है उस फॉर्मेट में आपको बतानी होती है। अब इसके ऑफिशियल वेबसाइट पे चलते हैं और बताते हैं आपको फॉर्मेट जो है कहाँ से डाउनलोड करना है। ये जो आपका स्व घोषणा प्रमाण पत्र है रैयत के कंडीशन में और गैर रैयत कंडीशन में दोनों में, इसको कैसे आपको डाउनलोड करनी है वो मैं आपको बताता हूँ और ऑनलाइन कैसे करना होता है। तो सबसे पहले फ्रेंड्स आपको आ जाना इस वेबसाइट पे। ये जो है इसका ओरिजिनल वेबसाइट है जहां से आपको जो है बिहार राज्य फसल सहायता योजना के लिए ऑनलाइन आवेदन करना होता है। अब यहाँ पे आप आएंगे तो मैं जो है इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, आपको टेंशन नहीं लेना है। अब यहाँ पे आप आएंगे तो देखिए यहाँ पे जो है आपको एक ऑप्शन मिलेगा, यहाँ पे देखिए फसल सहायता योजना हेतु यहाँ पे आपको क्लिक करना है लिंक वन पे। तो आप उस पर क्लिक करेंगे तो नया वेबसाइट खुलेगा, तो वहाँ से आपको लॉगिन करना होता है, रजिस्ट्रेशन करना होता है। लेकिन उससे पहले जान लेते हैं कि आपको जो है कौन सा जो है घोषणा प्रमाण पत्र आपको लगाने होते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो स्व प्रमाणित जो यहाँ पे देखिए बोला गया फसल सहायता तो निम्नलिखित कागजात की स्व प्रमाणित होनी चाहिए। तो देखिए यहाँ पे देखिए रैयत कृषक के लिए यहाँ पे बोला गया fasal sahayata yojana हेतु रैयत कृषक के द्वारा भरे जाने वाला स्व घोषणा प्रमाण पत्र, तो यही आपको स्व घोषणा प्रमाण पत्र होता है, इसी को आपको डाउनलोड करना होता है। लेकिन यहाँ पे जो है सरकार अभी इसको जो है चेंज नहीं किया हुआ है, ये जो है अभी रबी फसल वाला ही दिखा रहा है। तो अभी आपको जो है टेंशन नहीं लेनी है क्योंकि इसका ऑनलाइन अभी शुरू ही नहीं हुआ है। नोटिफिकेशन आ चुका है, न्यूज़पेपर में आ चुका है, लेकिन जो है यहाँ पे वेबसाइट को अभी तक अपडेट नहीं किया गया है ऑनलाइन करने के लिए। तो अभी आपको ऑनलाइन नहीं करना है क्योंकि ये पुराना वाला ही यहाँ पे अभी आपको ये पीडीएफ मिलेगा। मैं आपको डाउनलोड करके दिखाता हूँ। मैंने इस पर क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे बोल रहा है डाउनलोड करने के लिए। अब यहाँ पे आप आएंगे, देखिए यहाँ पे बोल रहा है कि देखिए स्व घोषणा प्रमाण पत्र तो लिखा है, लेकिन यहाँ पे आपको फसल सहायता 2020 और 21 दिखा रहा है। और आप नीचे आएंगे तो यहाँ पे देखिए गेहूं दिखा रहा है, इसमें धान का कहीं नामो निशान नहीं है। तो आप कैसे आवेदन करिएगा, ठीक है ना। तो ये पुराना वाला ही पीडीएफ यहाँ पे अपलोड किया गया है, तो अभी आपको वेट करना है क्योंकि यहाँ पे जैसे ही ये चेंज होगा तब आपको यहाँ पे आवेदन करने का मौका मिलेगा, और लॉगिन करिएगा तो भी आपको यहाँ पे अभी आवेदन करने का मौका नहीं मिलेगा। तो अभी आपको वेट करना है, यहीं से आप जो है अपना स्व घोषणा प्रमाण पत्र यहाँ पे डाउनलोड करेंगे। जैसे ही इसका आएगा ऑनलाइन करने का प्रोसेस, तो मैं जो है एक ऑनलाइन का इसका वीडियो बना दूंगा कैसे आपको फॉर्म को फिल करना है स्टेप बाय स्टेप, ताकि आपको जो है फॉर्म फिलअप करने में किसी प्रकार की मिस्टेक ना हो। आशा करता हूँ फ्रेंड्स आपको पूरी इन्फॉर्मेशन मिली होगी। मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, हमें दीजिए इजाजत और देखते रहिए ds helping forever. जय हिंद।